दोस्तों, army bharti देखने वाले युवाओं के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि इंडियन आर्मी की भर्तियाँ बहुत ही जल्द वापस आने वाली हैं। तो लगभग जितनी भी भर्तियाँ हैं 2022 के करीब आने वाली हैं। तो 2022 में क्या एज, क्या हाइट और क्या क्वालिफिकेशन चाहिए? तो काफ़ी लड़के हमें कमेंट कर रहे थे, सर हमारी पहली भर्ती 2022 में आने वाली है तो बताइए उसके बारे में। काफ़ी लड़के बोल रहे थे हमारी 2022 में लास्ट होने वाली है, तो क्या क्या बदलाव हो सकते हैं उसके बारे में बताइए। तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, हर साल नया रूल आता है, हर साल नया शेड्यूल आता है, तो आप 2022 का शेड्यूल देख लीजिए। इस वीडियो में हम आपको 2022 का शेड्यूल दिखाने वाले हैं। तो अगर आप भी इंतजार कर रहे हो भर्ती का, तो आपको सबसे पहले उम्र के बारे में पता होना चाहिए कि उम्र कितनी चाहिए 2022 में, लंबाई कितनी चाहिए। अगर आपकी लंबाई कम है तो अभी भी मौका है उसको बढ़ाने का, तो आप अभी से अगर कम होगी तो अभी से लग जाना बढ़ाने के लिए, तो तब तक बढ़ जाएगी, ठीक है। अगर पढ़ाई कम होगी, अगर कोई नंबर कम है किसी में, तो आप उसको री फिर से पेपर देके, फिर से एग्जाम देके अपने नंबर वापस अच्छे खासे ला सकते हो। तो भर्ती आप देख सकते हो। फिर अगर आपको जब भर्ती होगी तब देखोगे तो आपको अगर कुछ भी कम हुआ तो आपके पास तब समय नहीं होगा। अब समय है, तभी हम सबसे पहले आपको आपकी हेल्प करने के लिए वीडियो बना रहे हैं। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप ऐसे ही सबसे पहले और जल्दी जल्दी अपडेट पाना चाहते हो तो आर्मी दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपको सबसे पहले इसलिए दिखाते हैं और जल्दी इसलिए दिखाते हैं, किसी लड़के के पास अगर कुछ भी कमी है वो उसको उस कमी को सुधार सकता है। इसलिए हम सभी लड़कों को, क्योंकि हम खुद ऐसे भर्तियां देखते हैं तो हमें पता है कि पहले कुछ पता चल जाए तो हमारा जो काम है वो फिर आगे जाके आसान हो जाता है। तो आप वैसे ही जानकारी लेना चाहते हो कि सबसे पहले मिले तो आर्मी दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो वीडियो को शुरू करते हैं, आपको जानकारी देते हैं। दोस्तों इसमें हम जो आपको उम्र, लंबाई और पढ़ाई बताएंगे, सिर्फ आपको दोस्तों सोल्जर जीडी की बताएंगे, जनरल ड्यूटी की ही सिर्फ बताएंगे। अगर क्लर्क, टेक्निकल, ट्रेडमैन की जानकारी लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर देना, मैं उस पर भी वीडियो बना के आपको दे दूंगा। सोल्जर जीडी के लिए साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष आपको एज चाहिए, ठीक है। 2022 में जितने भी लड़के हैं साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष। एज सुन लीजिए, एक अक्टूबर 2001 के अंदर आपकी एज होनी चाहिए, एक अप्रैल 2005 के अंदर आपकी इतनी एज होनी चाहिए। अगर आपको छूट दी जाएगी तो दोस्तों उसके अलग वीडियो बना दूंगा, अगर छूट नहीं दी जाएगी आपको आर्मी की तरफ से तो यही उम्र रहने वाली है। हमने आपको 2019 की भी बताई थी, 20 की भी बताई थी, 21 की भी बताई थी, वो बिल्कुल 100% वही रही थी जो हमने बताई थी। 2022 में भी यही रहेगी। अगर आपको आर्मी की तरफ से छूट नहीं मिलती है तो यही रहेगी, अगर छूट मिलेगी उसके ऊपर मैं अलग वीडियो बना दूंगा। अगर उसके ऊपर वीडियो चाहिए नीचे कमेंट कर देना, ठीक है। बात करें तो दोस्तों आपकी हाइट की, हाइट कितनी चाहिए। दोस्तों हर एक राज्य के लिए अलग अलग हाइट है।
जैसे कि जम्मू कश्मीर के लिए अलग है, पंजाब के लिए अलग है, यूपी के लिए अलग है, महाराष्ट्र के लिए अलग है, वेस्ट बंगाल के लिए अलग अलग हाइट है। उस पर भी मैंने वीडियो बनाई है कि कौन से राज्य को कितनी हाइट चाहिए, उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है, कि किस राज्य को कितनी हाइट चाहिए। क्योंकि मैं अगर हर एक राज्य की मैंने हाइट बताने लगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, उस पर मैंने पहले से वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी उस वीडियो की, जिसमें मैंने हर एक राज्य की हाइट बताई हुई है। अगर आप हाइट के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हाइट की वीडियो मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन की, पढ़ा लिखा कितना होना चाहिए 2022 में। 2022 में सबसे पहले आपको दसवीं पास होना चाहिए, 45 परसेंट नंबर होने चाहिए, 45 परसेंट नंबर आपके होने चाहिए। हर सब्जेक्ट में जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, छः हैं, सात हैं, पाँच हैं, जितने भी हैं, हर सब्जेक्ट में 33 नंबर होना चाहिए। आपको ग्रेस मार्क्स नहीं होना चाहिए, स्टैचू नहीं होना चाहिए। अगर आपके 45 परसेंट नंबर नहीं है तो ओवरऑल सी टू ग्रेड होना चाहिए। अगर आपके 40 परसेंट है, बतालीस परसेंट है, तैंतालीस है, चौतालीस है, ठीक है, अगर आपके इतने परसेंटेज है तो तब भी आप जीडी में फॉर्म लगा सकते हैं, उसको बोलते हैं सी टू ग्रेड। अगर सी टू ग्रेड है तो आप हमें इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टा की आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उधर भी हमें मैसेज करते हैं, कर सकते हैं। जिनके 45 परसेंट नंबर नहीं है वो हमें उधर मैसेज करें, उनको मैं उनकी मार्कशीट देख के बता दूंगा कि आपके सी टू है या नहीं। तो दोस्तों यही आपकी परसेंटेज और एज और दोस्तों हाइट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों 2022 में भी यही रहेगा। अगर एज में छूट मिलेगी उसके लिए अलग वीडियो बना दूंगा। जय हिंद।